नमस्कार विद्यार्थी मित्रों दोरण साथ विशवे विग्नान टेकनोलोजी पाठ चार उसमा विद्यार्थी मित्रों तम्मे आँ चेनल ने सब्सक्राइब नव करी होए तो सब्सक्राइब, लाइक और शेर करजो साथ ये बाजु मां आपेला बेल आइकन ने क्लिक कर जो जेथी अमार नवा आउता है जुकेसे ना वीडियो आप सुधी पहंसता रहे हवे आपने जुए पाट चार उसमा प्रक्रन त्रण मा तमे सीख्या के उन्ना कपडा प्राणियो नी रुवाटी माथी बन्दाव मावे ची बराबन्ने आगल आपने पाट भणी गया प्रक्रन त्रण मा कापड थी रेशा थी कापड शुधी तो तमें एपन जानों छे के सुत्राव कपड़ा वनस्पतिना रेशाव माथी बने छे शीयाडानी रुतुमा जारे बहार खुबस ठंडी होई त्यारे आपड़े उन्ना कपड़ा पईरिये छे उन्ना कपड़ा आपड़ा सरीने हुमफाडू राखे छे जारे गर्मीनी रुतुमा हडवा रंगना सुत्राव वस्त्रो पहेरता आपड़ो सरी ठंड़क अनुपवे छे चोककास रुतुमा खास प्रकाना वस्त्रोज सामाटे अनुपड़ा वे छे आपड़े सीयाडानी रुतुमा गरम कपड़ा पईरिये छे उनाडानी रूतु मा सुत्राव अने ठंडा कपड़ा पेरिये छे तो के मावी रिती आपणे कपड़ामा विवित्ता पुर्व कपड़ा पेरिये छे तो तेनू सुन कारान होई सके तो ते बाबदनी नवाई तमने जरूर लागती है सेखरूने तो सियडानी रूतुमा गन्नी अंधना भाग मा ठंडी लागे छी परांतु गन्नी बाहार सूरीयना तड़कामा आवता हुमपुनो अनुप थाई छे बराबर घरमा हुई ये सियडामा तो आपने ठंडी लागे जी आरे बार सूरद नो तड़को होई ने आपने तड़कामा बेच्ची एतो थोड़ो गर्माओ लागे छे तो उनालानी रुतुमा गर्ना अंदनना भागमा आपनने गर्मिया लागे छे बराबर तो उनाडाने रूतुमा गणने अंदन्ना भागमा पन आपणने गर्मीयानू बविये छे तो आउ सा माटे कोई पदा ठन्डो छेके गरम ते आपणे केवी रिधे जानी सके वड़ी कोई पदार्थ केटलो ठंडो छे के गरम ते सोधवा माटे आपड़े सुन करो जुए आपड़े आ प्रक्रण मा आवा केटलाई प्रश्णो ना जवाब मेडवानो प्रयतन करीशू चलो ठंडो अने गरम रोज बरोजना जीवन मा आपड़े संख्या बंद पदार्थो ना संपर्क मा आवे छे तेमाना केटलाग पदार्थो गरम होई तो केटलाग ठंडा होई बराबर आखा दिवस मा आपड़े गणाविदा पदार्थो ना संपर्क मा आवे छे केटला एवा पदार्थ छे गरम होई छे केटला एवा पदार्थ वोई छे के ठंडा होई छे तो आई यहां कोष्टक बनावेलो छे आई पदार्थ लखेलू छे बाजुमा ठंडू लखेलू छे आने बीजी बाजुमा हुम फार्वीट लेके गरम तो आइस्क्रीम तो आप बराबर अवे आपणे आगर जोईए जयारे जणाई छे अने कितलाग पदार्थो ठंड आनुबवाई छे तरत जबनावी ने कप मा काठेली चा गरम होई परन्तु बरफ तो ठंडो जोई खरूने तो कोश्टक 4.1 मा सामने रिते वप्रता आवा कितलाग पदार्थो नी सुची बनावी छे तमे तमारा अनुबव पर्थी आमाना कया पदार्थो गरम के ठंडी तेनी निशाने करो चल अतिसाए गरम पदार्थो ने सीधाज अड़कता नहीं जयारे तमे शड़कती मीन बती के गरम स्टाउनों उप्रियो करो त्यारे दाजी नर जवाई तेनी खास कारजी राख जो आपणे जोयू के कितलाक पदार्थो ठंडा होई छे जयारे कितलाक पदार्थो गरम होई छे तो कयो पदार्थ बीजा पदार्थ करता गरम छे ते तमने केरते नक्की करशो आपने एतो खबर पड़ी अडिने खबर पड़ी जय के आ पदार्थ ठंडो छे, आ पदार्थ गरम छे, पर कोई बे पदार्थ गरम लो, हवे आ बे माथी कयो वधू पदार्थ गरम छे, ते आपने साना पर्थी नक्की करशू, तो सामने रिते आपने पदार्थ ना साजेन स्पर्स द्वारा माहिती मेडवी शी पर अंतो शू आपणा स्पर्स वड़े थतो अनुभव विश्वसने होई खरो कोई पन बेवस्तु गरम होई एने आपणे अडे जोई तो कईू वधू गरम छे ते आपणे जल्दी खबर पडशेने गरम तो छे पन वधू गयू गरम ते आपणे खबर नथी प्रतितो चालो हवे आपणे सोधी काडिये आई प्रवरित्ती करेली छे कि त्रन नाना टब लो तेना पर A, B, C, M लेबल लगाओ गरम पाणी एटलू वधू गरम न लेवू के जेथी तमारों हाथ पन दाजी जाई बराबर हवे आगण हवे तेना उपर चिठी लगाई देवाने छेन पात्र A मा ठंडू पाणी पात्र B मा गरम पाणी बरो हवे पात्र C मा अरदू गरम अने अरदा ठंडा पाणी नू मिश्रन बरो पात्र A मा ठंडू साव भरवानू पात्र B मा गरम पाणी बरो अने पात्र C मा अर्धू ठंडू अर्धू गरम बन्ने नू मिक्स पाणी बरो हवे तमारो डाबो हाथ पात्र A ना पाणी मा जम्नो हाथ पात्र B ना पाणी मा डू बालो त्यार बात बेत्रण मिनिट पछी तमारा बन्ने हाथ एक साथे पात्र सी ना पाणी माद्डू बाल। सु बन्ने हाथ समान अनुबह करे छे, तो ये बुजो कहे, मारो डाबो हाथ कहे छे के पात्र सी मानू पाणी गरम छे, जारे जमणो हाथ एउ कहे छे के तेज पाणे ठंडू छे, हवे मारे सु अनुमान करवू, तो बुजो नी मुझमन दर्शावे छे के, मात्र स्पर्स वडे, पदार्थना ठंडा, के गरम होवानू अनुमान आपणने छेत्रामनू साबित था, छे स्पर्स ची आपणे कही सक किये नहीं, तो पदार्थ केटलो गरम ते ठंडो छे, ते आपणे के वी रेते सोधी सकिये, तो पदार्थना गरम के ठंडा, होवानू प्रमान भूत, मापन तापमान तरीकी ओडखाई, छे, तापमाननू मापन करता साधन ने थर्मोमीटर कहेवाई, छे, यादर्यक जो विद्यार्थी मिद्रो, अहीं व्याख्या बने गई, के पदार्थना गरम के ठंडा, होवानू प्रमान भूत, मापन तापमान तरीकी ओडखाई, छे, अन्ये तापमाननू मापन करता साधन ने थर्मोमीटर कहेवाई, छे, हवे तापमाननू मापन, तमे थर्मोमीटर ज जोयू छे? याद करो. ज्यारे तमारा कुट्टुम मा थे कोईने ताव आवियो होई, त्यारे तिमना सरीननु तापमान मापवामा आवियो होई, त्यारे तिमना सरीननु तापमान मापवामा आवियो होई, जे थर्मोमीटर वड़े आपड़ा सरीननु तापमान मापवामा आवे छे तेने क्लिनिकल थर्मोमीटर अथ्वा तो तबी भी थर्मोमीटर कहे छी जो तमारी पासे क्लिनिकल थर्मोमीटर न होय तो तमारा मित्र के पडोसी पासे थी लैने जुओ तेने तमारा हाथ मा कार्जी पुर्वक राखी ने तेनू ध्यान थी निरिक्षन करो तो आ तो समान जाड़ाई वाड़ी पातडी सांकडी काचनी नड़ी एक छेडा पन नड़ी ने अंदरना भागे फुलेली बल्ब जेवी रचना होई छेँ आँ बल्ब मां मर्क्यूरी एटले के पारो भरेलो हाई छे बल्बनी बहाना भाग मां मर्क्यूरी नो पातरो दोराजे भाग देखाई छे बराबर तमें जो ही सको छो जो तमने मर्क्यूरी नो दोरो न देखाई तो थर्मोमीटर बनने हाथ मां पक्रेने दीरे दीरे देखा वड़ी थर्मोमेटर नी सपाटी पनु अंकन पन सपस्ट नजरे पड़े ची आ अंकन सेल्सियस माप क्रम मा होई चे जैने सी वड़े दर्शावाई चे अंस सी वड़े दर्शावाई चे एटले के सेल्सियस वड़े दर्शावाई चे तो बुजोने नवाई E लागी के आकरो थी 4.2 मां दरसाल 2 मापक्रम मां थी कई मापक्रम नू वाज़न करूँ पहेले जड़ा, व्योके भारत मां सेलसियस मांपक्रम ने स्विकारवम आवेलू छी मांटे आपने सेलसियस मापक्रम नोज उप्य करूँ बीजो माप क्रम छे जे चोराणों थी 108 नो छे तेने फेरन हिट माप अउंस कैवाल छे जे अगाउना समय माँ वप्रातो हतो क्लिनिकल तर्मोमीटर 35 अउंस सेल्सियस थी जे क्लिनिकल डॉक्टर नुँ धर्मोमीटर हो एर 500 अउं सेलस्यर्स थी 42 अउं सेलस्यर्स तुदी नुँ तापमान मापी सके प्रवरुती चार पोईट बे मा जोईए कि थर्मोमीटर नुँ वांचन चालो, आपड़े जोईए कि थर्मोमीटर ना मापक्रम नू वांचन केवी रिते करवू तो सव प्रधम पास पास से आवेला बे मोटा अंकन वच्चे तापमान नो तफावत केटलो छे ते नोंदो वड़ी तेमनी वच्चे ना भाग मा कूल केटला भी भागो छे? बराबर तो आपड़े क्लिनिकल थर्मोमीटर ना वांचन वखते रखाती साव चेती तावे कई-कई साव चेती राख्षो के थर्मोमीटर ने वप्रास पाहला अने पछे योग्या जन्तुना सब द्रावन थी धोवू वप्रास पहला पारा अनुस्तर पांत्रीस अउँ सेल्सियस से नीचे छे के नईते जुओ जैरे थर्मोमीटर वापरिये त्यारे जे पारा अनुस्तर से पांत्रीस अउँ सेल्सियस से आवी गयलू हो जोई तमारी द्रस्तिना समांतरे पारानू लेवल लगाखी ने जुओ थर्मोमीटर ने कार्जी पूर्वक राक हो जेते कोई कठाण पदार साथे अथला से तो तूटी जासे थर्मोमीटर ने ज्यारे आक नोधातो होए त्यारे बल्व थी ना पकरो हवे अंकन वड़े दर्सावेला तेनी पन्नोध करो धारो के बे मोटा अंकनो वच्चे तपफावत एक अंस छे अने बे मोटा अंकनो वच्चे कूल नाना विबागों नी संख्या पाँच होए तो नाना विबागाना मुल्य नुवा चन एक पंच माउस बराबर 0.2 आउस सेल्चियस करी सकाई थर्मोमीटर ने जन्तूना सक एटले के अंटिसेप्टिक प्रवाही वड़े बराबर साव करीलो तेने तमारा हाथ मा मर्करी वाडा भागमा विरुद छीडा तरब थी पकड़ीने हडवे थी थोड़ाग जटका आपो डोप्टर खबर छी आपड़ो तापमान मापता होई ज्यारे थर्मोमीटर ने पकड़ीने हाथी जटको आपे छी आ जटकाने कारणे थर्मोमीटर नी नड़ीमा रहेल पारो नीचे उतरी जसी मर्क्यूरी ना दोरानो छेणों 35 अउं सेल्सियसी नीचे छे तेनी खातरी करो हवे थर्मोमीटर मा मर्क्यूरी वाड़ा छेडाने मोढ़ामा मुकी ने तेमनी जीबनी नीचे रहे तेम एकाद मिनेट राखो त्यार बाद तेने बहार काडी ने स्केल पननू तापमान वाचो आ थयू अउं सेल्सियस एकम मा तमारा सरीनू तापमान तमे तमारा सरीनू तापमान केटलू छे तेनों द्यू खरो नी तुमानों सरीनू सामनने तापमान 37 अउं सेल्सियस छे खास नोद करो के तापमन तेना एकम साथेज दर्शावाई छे तापमन एवी रीते नथी लखातू तापमन तेनी पाचर अउस सेल्सियस लखो जरूर छे 35 थाई, 36 थाई के 46 थाई तेनी पाचर अउस औने C एटले के सेल्सियस करो जरूरी पहिलिये तेना सरीनु तापमान माप्यू तेने चिन्ता थवा लागी कि तेना सरीनु तापमान 37 ओं सेल्सेस जेटलू चोककस नथी तो चालो आपड़े तेनी खात्री करावी लिये कि तेमा कई चिन्ता करवा जियो नथी अई तमारा मित्र उच्छामा उच्छा दस ना सरीना तापमान क्लीनिकल थर्मोमेटर वड़े मापीने तमारा आवलो करनो कोस्टक 4.2 मानों तो तमारे घरे प्रयोक करी जुवानों छे तो दरेक व्यक्तिना सरीननु तापमान बराबर 37.6 जिटलू छे खरू तो दरेक व्यक्तिना सरीननु तापमान बराबर 37.6 न पण होई सके तो सरीन्नों तापमान 37 अउं सेल्सेस करता सहेज वधु के ओचूपन हुआई वास्तोमा जेने अपने सरीन्नों सामन तापमान 37 अउं सेल्सेस कहिए छे ते गणी मुटी संख्याना तंदुरस्त वेक्टियोंना सरीन्ना तापमाननु शरेरास मुल्य छे सामन या जे दरेक वेक्ति होई साजो तेने 37 अउंं सेलसियस येनु तापमान होई तो clinical thermometer नी रचना मात्र मानुशरी ना तापमान मातेज करेली छे तो सामन ने डिते मानुशरी नुशरी नू तापमान 35 अउं सेलसियस थी निचे के 42 अउन सेल्सियस ही उपर जतू न थी माटे क्लिनिकल थर्मोमेटर नो मापकरम 45 अउन सेल्सियस थी 42 अउन सेल्सियस हो आई हावे बुजोने तेमनी तोफानी विचार आगयो लाव तो क्लिनीकल फ़र्मोमीटर वड़े गरम दुदुनू ताप मान pass परन्तु पहिलिये तेने तीम करता आटकावे बराबर सु क्या छे के जे clinical thermometer छे तेना थी गरम दूदनी दापमान माप़ी सको एव वीचारीओ पन पहिलिए तेने अटकावियो क्येनके मानव सरीर सिवाई ना कोई पन पदार्थनों दापमान मापवा माटे clinical thermometer दापमान मापवा माटे Ellinical thermometer दां कामा के अगनीने नजिक राक सोते तुटी जवानी संबावना छे तो प्रयोक्सालामा वप्रातु थर्मोमीटर एना माटे प्रयोक्सालामा वप्रातु थर्मोमीटर अलग होय छे तो मानो सरीर सिवायना पदार्थोना तापमान आपड़े केवीरते मापी सक्किये तो आ हेतो माटे बीजो थर्मोमीटर छी बराबर तो विवीद हेतो माटे जुदा जुदा थर्मोमीटर वप्राई छे महत्तम लगुत्तम थर्मोमीटर वडे आगणना दिवसनों महत्तम अने लगुतम दापमान हवामाना खाता ओद्वारा मापीने जणावाई छे ते मापवा माटे वप्रात थर्मोमीटर ने महत्तम लगुतम थर्मोमीटर कहे छे पण बन्नावामा आवेला छे आमानु एक थर्मोमीटर लेबोरेटरी थर्मोमीटर तरीके ओड़ खाय छे जे प्रयुक्साणमा वपरायते लेबोरेटरी तमारा विग्नान सिख्षक जरूर थी तमने लेबोरेटरी थर्मोमेटर बताव से कार्जी पूर्वक तेने जुओ तेमा अंकन करेला महत्तम तथा लगुतम तापमाननी नौन्त करो सामन्य रिते लेबोरेटरी नी रेंज माइनस 10 अंसेल्सियस थी 110 अंसेल्सियस होई छे वड़ी क्लीनिकल थर्मोमेटर माटे तमे जोयू हतु के तमे लेबोरेटरी थर्मोमेटर वड़े नानामनानू किटलू तापमान मापी सको छो ते जानेलो आ जानकारी वडे तमे थर्मोमीटर वडे दर्सावतु तापमान चोकसाई पूर्वक मापी सक्सोतो चालो आपड़े आ थर्मोमीटर नोप्यो कै रीते थाई ते सीखिये अई प्रवलूत्ती 4.4 छे के प्यालो के बीकर मा थोडू नड़नू पाणी भरो लेबोरेटरी थर्मोमीटर ने उपणना भाग्थी पकडिने तेनने मरकुरी वाडू मरक्यूरी एटले के पारा वाडू छेडू पाणी मा डुबेलो रहे तेम राखू मरक्यूरी बल्ब वाडू थर्मोमीटर नोचेडू पात्रना तडिये के दिवालने अड़के नहीं एम थर्मोमीटर ने उबो गोठ उबो हवे थर्मोमीटर ना पात्रावे मा मर्क्यूरी नी हलन चलन ने ध्यानती निहालो ज्या सुधी थर्मोमीटर ना पात्रावे मा पारोस्थीर न थाई त्या सुधी राजुओ जे स्थाने पारोस्थीर थायो ते स्थाननों अंक ते नोधो अने ते समयनु पाणीनु तापमान दर्शावे छे मुल्यानी नोध करो हवे भूजो ने ते वाद समझाई जे कि सा माटे उंचु तापमान मापव माढे clinical thermometer वपराई नहीं वे फक्त आपड़ा सरिनु तापमान मापव मापी सकाई छे बड़ाबर तो हावे चे Lily Laboratory थर्मोमीटर छे तेना वड़े आपड़ा सरीनू तापमान मापी शकाई छे यह आहिना प्रस्ण करियो छे तो आपड़े ते जोई हे अई उपपर लखेलू छे के क्लिनिकल थर्मोमीटर तथा लेबोरेटरी थर्मोमीटर मा तापमान अवलोकर नोंती वकते राखवाने जरुरी बाबतो शाव चे दी तो थर्मोमीटर ने सीरो लंबज राखू, त्रांसू नहीं तेने उपोज राखू, तेने त्रांसू रखाई नहीं थर्मोमीटर नो पारो भरेलो बल्ब जे बदार्ट के प्रवाईनू ताकमान बनुए तेना संपर्क मा बदी बाजू थी होवो जरोरे छे वड़ी थर्मोमीटर नो मर्क्यूरी नो छेडो पात्रनी दिवालने अड़को जो ये नहीं चलो, वर्गना दरेक विद्ध्यार्थे वड़े नो देला ताकमानो शर्खाओ, शु बदाना आवलोकनो समान छे के नहीं तो तापमान मा तफावत के मावियो तीनी पन चर्चा करो, अहीं प्रवर्थी 4.5 छे विकर के प्याला मा थोड़ू गरम पानीलो, तेमा लेबोरेटरे थर्मोमीटर ने डुबाणी ने उबुराखो ज्या सुधी पारो स्थीर थाए, त्या सुधी राजू, त्यार बात तमारू तापमाननु अवलोकन नों दिलो, हवे हडवे थी, थर्मोमीटर ने पानी थी बाहर काडो, जूओ सुथाई छे, सुथामे जोयू के जेऊ थर्मोमीटर पाणी नी बहारा आवियू के तरत पारानुस्त नीच्चे उतरवा लाग्यू आनो अर्थ ते थाए के जारे थर्मोमीटर पाणी मा डूबालेलू होई त्यारे स्तापमानू अवलोकन लह लेवो खबर पड़ी विद्यार्थी मित्रों के आपणे जे टाएमे गरम पाणी मा थर्मोमीटर नाक्यू होई ते टाएमे पारो जेतलो उन्चो आवे औना जेतला अंकु परो ए अंक आपणे नोट मा नोधी लेवो जोये पण आपणे ए अंक नोध्ता नथी ने थर्मोमीटर पाणी नी बहार काडी लईये छे औन त्यारे अंक नोध्वा जईये छे तो पारो स्थीर रएटो नथी पारो पाछो नीचो ब्यासी जाहाई तमने ए चोक कसी आद आवसे के सरीनो तापमान मापवा माटे तमे क्लिनिकल थर्मोमीटर ने मोड़ा ममोग्यू हतू परन तो तमे तेने मोड़ा नी बहार काडी ने तापमान माप्यू हतू तो सु तवे सरीनो तापमान मापवा माटे लेबोरेटरी थर्मोमीटर नू वापरी सको खरा ना कारण के देखी ती रिते सरीनू तापमान मापमाटे लेबोरेटरी थर्मोमीटर वापरू हितावर न थी तो पछी तमने प्रश्ण थाए कि क्लीनीकल थर्मोमीटर ने मोधानी बाहर कार्ता तेमा पाराना लेवल मा सामाटे फिरफा न थयो तो हवे फरी थी क्लीनीकल थर्मोमीटर ने ज्यान थी जुओ तमने पारो भरेला बल्बनी नीचे खाच देखा से आ खांजनों उप्योक्सूं छे ते पाराना स्तने नीचे उतरतू जतू अटकावे छे जोईलो आई ये थर्मोमीटर देखाई छे त्यां खांच देखाई छे थर्मोमीटर मा पाराना वपरास अंगे गणी बदी अंगत बाबातु रहेली छे पारो जेरी पदार छे जारे थर्मोमीटर तुटी जाए त्यारे पारानों निकाल करवो मुस्केल छे आ कारणे अत्यारे डिजीटल थर्मोमीटर नो वपरास वद्यों छे करनके तेमा पारो वप्रातों नथी आओ डिजीटल आओ पन धर्मोमीटर वापर दापणे जोयू छे आने डिजीटल धर्मोमीटर कहे सकाई छे हवे उसमानू प्रशरण तमे कदा जोयू अशे के जारे तडवानी कड़ाईने जोत पर राखवा मावे त्यारे ते गरम थाई जाई छे तेनु कारण एचे के उसमा जोत मा थी वासर मा प्रहसर जी परन्तो जयारे कड़ाईने जोत्ती अलग करवामा वेत्यारेते धीमे धीमे थन्डू बड़े जी आवखते उसमा वासर थी वात्तावन तरफ वहन थती होईचे तो हवे तमें समझे ग्यासो के उसमा गरम पदार थी थन्डा पदार तरफ वहेचे वास्तोमा बदाज किस्सावमा उसमानू वहन हम्मेशा गरम पदार थी थन्डा पदार तरफ वहेचे उस्मानु वहन कही रिते थाई छे गरम पदार थी दिमे दिमे ठंडा पदार तरफ थाई छे उस्मानु वहन के विरते थाई छे तो 4 आपने सोधी काड़े अहिया प्रवरुती 4.6 करेली छे के अल्यूमिनियम के लोखन जिवी धातुनो नानो सड़ियो के पट्टिलो समान अंतरे राखो पट्टी ना एक छेडाने स्टैंड वड़े पट्टी समक्षितीज रहे अने मीनना टुकडा नीचे तरफ रहे टैम गोठो जो स्टैंड ना होए तो आकृती माँ दर्शावया मुझा तेने 2 इंटो वच्चे भरावी हावे बीजा छेडानी तद्दन नजीक सड़कती मीन बत्ती गोठवी ने ध्यान्थी आवलोकन करो तो मीनना टुकडाओन सु थाई छे सु तेओ पिगडिने नीचे पड़वा लागे छे मीननोर कयो टुकडो सौथी पहला पड़ी गयो तो तमने वीचार आवे छे के दातूनी पट्टी छे अने उसमानो वहन छे एक छेडे मीन बत्ती सड़कावेली छे धीमे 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 धातूनो छेडो गरम थतो जाई छे तो उस्माना गरम छेडा थी थंडा छेडव थरफ वहन थवानी आप प्रक्रियाने उस्मा वहन कहे छे प्रस्ण छे व्याक्या छे पुछाई छे तेदा में ध्यान थी जो जो के उस्माना गरम छेडा थी थंडा छेडा थरफ वहन थवानी प्रक्रियाने उस्मा वहन कहे छे गणपदार्थों मा साम्मने रिते उस्मानु प्रसरण उस्मा वहन नी प्रक्रिया द्वारा थतु होई छे गणपदार्थ मा सु बदाज गणपदार्थों उस्मानु वहन सररण दाथी करे छे तमें चोकर जोय वसे के रसोई में वप्राता धातूना पात्रना हेंडल प्लास्टिक के लाकडा माथी बनावाई छे बराबर आपणे कुककर होई कुककर जोईलू छे ते कुककर पकडवानों चे हाथो होई छे ते सामा बनाईलूए छे प्लास्टिक एपोनाईट के लाकडा माथी बनावाई छे के तमें दाज्यावगर गरम पात्र ने तेना हाथ वड़े पकड़ी ने उंचु करी सको छोखरू ने तो प्ररुती 4.7 मा करेलू छे के नाना भीकरमा पाणी बरी ने तेने गरम करो एवी रिते डुबाळ के एक बाजुना छेडाओ पाणी नी बाहर रही थोड़ो समय राजुया पशी आहिया तमें जुओ आहिया वस्तु छे के स्टिलनी चमची तो वप्राइल वस्तु पदार्तमा बनेर होई ते धातु शु बीजो छेडो गरम जनाई छे हाँ बराबर स्टिलनी चमची होई एक छेडो आपणे गरम पाणी मा नाखे दीदो तो दीमे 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 तेनी उप्राणो भाग पन चमची पकड़ा जाई सु तो केवी थाई जाई छे गरम तो बीजो छेडो पन गरम थाई जाई छे पछी गरम चलो वे आपणे आगर जोई है के पछी गरम पाणी मा डुबाडेला पदार्थो ना पाणी नी बाहार रहेला छेडाओने अड़को तमारा अवलोकानो नीचे कोष्टक चार पोईंट रमानों तो जे पदार्थो पोता नामा थी उस्मानों वहन सरर्ता थी थवा दे छे तेने उस्माना सुवाहक पदार्थो कहे छे आबीजी व्यक्यावी ध्यान राग जो विद्यार थी मित्रो के जे पदार्थो फोता नामाथी उस्मानु वहन सरर्ता थी थवादे तेने उस्माना सुवाहक पदार्थो कहेवाई? उदाराण तरीके अलुमिन्याम, लोखण, अने ताम्बू, जे पदार्थो माती उस्मानू वहन सैलाई थी थतू न थी, तेने उस्माना मंद वाहक पदार्थो कही छे, जेम के लाकडू अने प्लास्टिक उस्माना मंद वाहको छे अथ्वातू अ वाहक कहे बाईची, आहि पाणी तथा हवा उस्माना मंद वाहको छे, तो पछे तेवोमा उस्मानू प्रस्ण केवीर दे थतू अशी, हवे तमने विच्चारा थायो, क्या अपड़े घन पदार्थनू तो जोयू, तो पाणी अन्ने हवा पण उस्माना मंद वाहको छे, तो तेमा उस्मानू संचर कई रिदे थाई छे तो चालो ते पंड सोधी आपड़े एक चम्बू आकार नो फ्लास अकलो तेमा बेत रुत्यां उस भाग सुधी पाणी बरो तेने त्रीपाई पर मुके ने तेनी नीचे मिन बत्ती गोठो बिकर्मानू पाणी स्तीर थाई जैत त्या सुधी राजु हव हवे स्ट्रोणी मद थी पोटेसियम परमेंगेनेट ना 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 स्फटिक हडवेक थी पाणी मा नाखो जेथी दे पात्र ना तड़िये बेसी जाए हवे स्फटिक नी बराबन नीचे मिन बत्ती मुकी ने पाणी ने गरम करो तमारू आवलोकन नोद पोथी मा लखो नी नजीक तड़ियाना भागनू पाणी गरम थाई छे त्यारे ते गरम पाणी उपर तरब स्थायांतरन करवा लागे छे विद्यारती मित्रों तमे गेस उपर गरम थतु पाणी जोयू अशे तपेली मा ज्यारे तमे गरम करवा पाणी मुको छो त्यारे गेस नीचे थी सडगाओ छो दिमे दिमे जेम नीचे नू पाणी गरम थतु जाए तेम तेना पाणी ना परपोटा गरम परपोटा उपर आवा मंडे छे अने जे ठंडू पाणी उपर नू होई ते नीचे जाए छे गरम पाणी थाईने उपर आवे छे अने उपर आवे छे अने उपर नू जग्याई लेवा उपणनू तथा आजू बाजूनू ठंडू पाणी नीचे तरफ आवे छे आ पाणी पन गरम थता ते उपर तरफ गती करवा लागे छे तो पात्रने दिवाल पासे ती ठंडू पाणी तड़ी आ तरफ आवे छे जग्याँ सुधी बदूच पाणी गरम नव ठाई जय त्याँ सुधय आ प्रक्रिय चाल्याज करे छे उश्मान आ प्रकार ना प्रशरणने उस्मा नयन कहे छे तमने आवे खबर पड़ी के प्रवाहीमाा उस्मानु संचरन कैई रिते थाई छे उस्मान नयान द्वारा ता प्रवाही मा जे प्रकारे उस्मानु संच्रन थाई छे ते रितने आपणे उस्मान नयान कहिवाई छे तो हवामा उस्मा कई रिते बहन करे छे आतो आपणे जोई प्रवाही हवे आपणे जोई ये हवानू दुमालो कई दिसामा जाई छे गरम पदार्थोना संपर्क मा रहिली हवा गरम थता ते उपर तरफ गती गरे छे बाजु माधी ठंडी हवा तेनी जग्याय आवे छे आ रिते हवा गरम थती होई छे नीचेनी प्रणुती वड़े आ वातने वदू स्पष्ट पणे आपने समझे एक मीन बत्तीने स्ट्यांड पर मुकीने सलगाओ तमारो एक हात मीन बत्तीने ज्योत्ती सहे उपर दाजी न जवाई ते रिते राखो अने बीजो हात ज्योतने वाजुना भाग मा राखो सु तमारा बनने हात समाणरी ते गरमी आनुभवाई छे जो नहीं तो कईो हात वदू गरमी आनुभवे छे सा माटे ते जोये के ज्योत ना संपर्क मा रहली हवा ज्योत नी गर्मी वड़े गरम थाईने उपर तरफ जाईची माटे ज्योत नी उपर जे गोठवेलो हाथ छे बराबर तमारों हाथ वदू गर्मी अनुभवे छे जे हाथ आपणे मिन्बत्तीनी ज्योतनी उपर गोठवेलो असे तेने वदू गर्मी लागे छी जारे ज्योतनी बाजुमा राखेलो हाथ गर्मी अनुबवतो नथी कारणके तेस्थाने उसमा नयन थतो नथी तो समुद्र काठाना विस्तारोमा वस्तालोको अदबूत गट्नानो अनुबव करता होई छी दीवसना भागमा समुद्रना पाणी करता जमीन जड़प्ती गरम थाई छी जमीन पन्नी गरम हवा उपर तरफ गती करे छे तेथी तेनी जग्या लेवा समुद्र पण्नी थन्डी हवा दसी आवेचि तो उन्चाई पर पवचेली गरम हवा समुद्र तरफ वाईवा लागे छे अने चक्र पून करेचे समुद्र पणती आवती हवा ने दर्यायी लहेर कहेचे ठंडक वाडी समुद्र नी हवाने मेडवा दरिया काठे रहता लोकोना मकानोनी बारी समुद्र तरफ नी राखवामा आवे छे जे लोको दरिया कीना रहता होय तेमना गर्णी बारी समुद्र तरफ होय छे तो रात्री ना समय बराबर दिवस्ती उल्टी परिस्तिती सर जाई छे समूद्र ना पाने जमिन नी सापेक से ठंडू परतावाल लागे छे आथी जमिन पनने ठंडी हवा समूद्र तरप वहे छे जेने लू कहे छे जारे आपने सूरियाना तड़का वड़ा विस्तार मा आवे छे त्यारे आपने हूफ नो अनुबव थाई छे तो सूरियामा थी आवती आ उसमा आपना सुधी केविरीते पहचे छे तो सूर्याने उसमा उसमा वहन के उसमा नयनने घटना द्वारा पहुँची सके नहीं कारण के सूर्या तथा प्रुथवी चलो तो वच्चेना मोटा भागना अवकास मा मध्यमा होतूज नथी सूर्यामा थी आपड़ा तरफ आवती उसमा बीजी एक प्रक्रिया द्वारा पहुचे छे जेने उसमा वीकरण कहे छे वीकिरण द्वारा थता उसमाना प्रसरणने माध्यमनी जरूर पढ़ती नथी उसमीय वीकिरन नी घटना माध्यमनी हाजरी के माध्यमनी गेर हाजरी बंडेमा बंती होई छे जारे आपड़े सियाडा मा रूम हीटन नी सामें बेसिया छे त्यारे आपड़े वीकिरन द्वाराज उसमा मेडवदा होई छे तो गरम थाईगेला रसुईना वासन ने जश्ती दूर मुकी रागता तेवु वातर्ण मा विकिरन द्वाराज उसमा घुमावे छे अरे अपटु सरीर पन विकिरन द्वाराज आस्पास ना वातर्ण मा उसमा आपे छे तथा उसमा मेडवे छे तो बदाज गरम पदार्थों उस्मानों विकिरण करे छे जारे आ उस्मा पदार्थनी सपाटी पर आ पात थाई छे त्यारे तेनों केटलोग भाग सोसाई छे केटलोग भाग परावर्तन बामे छे वड़ी केटलोग भाग, तेनी अंदरना भाग मा वहन पन पन पामे छे, तो पदार्थ मा सोसाथी उष्माने, कारणे पदार्थ नु तापमान वदे छे, तमे जियारे सूरियना तड़कामा जता रो, त्यारे तमने छत्री वापर्वानी सला सा माटे आपवमावे छे, बला उनाडानी रोतू, सियाडानी रोतू माँ पहरवा माटे ना वस्तरो, कपडा के मलग होई छे, ते जोई, तमे जानो छो, के उनाडामा आपड़े हडवा रंगना वस्तरो पाई दे छे, तथा सियाडामा आपड़े गेरा रंगना वस्तरो पाई दे छे, बराबर, उनाडा पर्मी आपे छे, जी अपने सी यळमा पेरी सक्किये छे, तो आउँ सा माटे, चालो आपणे तेपन सोधी घाडिये, के एक सरखा पत्राना बे डब्बालो, एक डब्बानी बहानी सपाटी काला रंग वडे, तथा बीजानी बहानी सपाटीने सफेद रंग लगाडीने सुक पाई जावादो अई उपपर लखेलू छे के आपणे आपणा गरोने ठंडा के गरम राखवा माटे विद्धूत कोल चो अने बड़तन नो उप्योग करिये छे सुम आपणे एउ बांदकाम करी सक्के जेथी गरमा बहारनी गरमी के ठंडी नी भहु असन नो थाए तो मकानो ना बांदकाम करती वखदे त्यानी बाहारनी दिवालो इवी रिते बन्नावाम आवे के जेथी त्यामा हवानू स्तर रचाए आ माटे आधूनी करीते थता नवा बांदकामो मा पोली इटो वडे दिवालो बन्नावामा आवे छे हवे यह अपने प्रवुर्ति करेली छे के काला तता सपवेद रंगनी सपाटी धरावता पात्रो हवे बन्ने डब्मामा समान प्रमण मा पाणी भरीने बपोर्ना तड़कामा आश्रे एकात कल्लाक सुधी मुकी राखो तो बन्ने पात्रों मा रहला पाणी ना तापमान मा पो सु तमने तापमान मा तफावत जणाई छे कई डब्बा मानू पाणी वधू गरम जणाई छे तमें आ तापमान मापवा करता बन्ने ना पाणी माँ हाथ नी आंगडी डुबाडी ने पर तफावत अनुबवी सको छो तो प्रवरूती 4.10 माँ वप्राइड सफे तथा काड़ारंगना बन्ने डब्बाव माँ साइड आउं सेल्सियस तापमान वाडू समान जथा माँ पाणी बरो हावे बन्ने डब्बाने ओरडा माँ के छाया वाडी जग्या पर भोरी मुकी दो 10 के 15 मिनिट पची बन्ने डब्बावना पाणी ना तापमान मापो शुआ बन्ने डब्बाना पाणी ना तापमान समान मुल्य धरावे छे बराबर के घटालों थयो तो शुआ प्रवती वड़े आपणे समझाई चे के सामा थे तो आपड़ा सरीर मा गेरा रंग ना वस्त्रो अने उनाडामा अडवा रंग ना वस्त्रो आपड़े केम पई रेचे अवे खबर पड़ी ने काडा रंग नू एटले के घाट्टो सपाटी वालू जे तपेली नू पाणी सकत गरम थाई जारे सफेद सपाटी वालू जे तपेली छे तेनू पाणी ओचू गरम थाई तो गेरा रंग नी सपाटी उस्मानू वदू सोसन करे छे माटे सियाडामा आपणने गेरा रंग ना वस्त्रो हूब आपे छे अने हडवा रंगनी सपाटी उस्मानू मोटा भागनू परावर्तन करे छे माटे उनाडामा हडवा रंगना वस्त्रो आपणने आरम दायक लागे छे सियाडामा उन्ना वस्त्रो आपणने हूफ आपे छे सियाडा मा आपने उन्ना वस्त्रों नो उप्यों करिये छी उन ए उस्मानू मंद वाहँची वड़ी उन्ना रेशाओ वच्ची हवा भराई रहे छी आ हवा आपना सरेन्ने उस्माने वातालमा जती अठकावे छी तेथी आपने हुफ अनुबवाई छी धारोगे सियाडा नी रूतुमा तमने एक जाडू ब्लेंकेट ओडवो के बे पातरा ब्लेंकेट ओडवा तेनी पसंदगी करवानू कईसे तो तमे सेनी पसंदगी करसो जाडू ब्लेंकेट बराबनने तो याद राखो के ब्लेंकेटों वच्चेना भाग मा हवानुस्तर रहिलू होई छे, तवे आपणा पाठ मा सूँ सीख्या तो पदार्थ केटला प्रमाण मा गरम छे ते जानवा माटे आपणा सरीननों स्पर्स हम्मेशा आदर्भूत के प्रमाण भूत करणी सका आए नहीं तेना माटे आपणे थर्मोमेटर नोप्योग करवो पड़े पदार्थना गरमपणानी मात्रा तापमान नामनी रासी द्वाराज नक्की करवामा आवे तापमान मापवा थर्मोमेटर नामनू साधन वप्राई छे आपणा सरीननों तापमान माटे क्लिनिकल थर्मोमेटर वप्राई छे तेना स्केलनू अंकन पात्रीस अउंस सेल्सियस थी 42 अउंस सेल्सियस सुधी होई छे बिज्जा उप्योग माटे लेबोरेटरी थर्मोमेटर वप्राई छे जेना स्केल नीरेंग माइनेस 10 अउंस सेल्सियस थी 110 अउंस सेल्सियस होई छे मानाव सरीनु सामने तापमान 37 अउंस सेल्सियस होई छे पदार्थमा उस्मानु वहन वधू तापमान वाड़ा विभाग थी ओच्छा तापमान वाड़ा विभाग तरफ जाए छे वड़ी परस्पर संपर्कमा रहला पदार थो पई कि वधू तापमान वाड़ा पदार थी ओचा तापमान वाड़ा पदार तरप उसमा वहे चे उसमा कई रिते वहन थाई छे आपने आगर जोई गया के वधू तापमान वाड़ा पदार्थी ओछा तापमान वाड़ा पदार तरप उसमानू वहन थाई छे तो एक पदार्थी बीजा पदार तरप उस्माना वहन आपने त्रण प्रकार जोई गया उस्मा वहन, उस्मा नयन अने उस्मा विकिरण सामनरी ते घन पदार्थमा उस्मानु प्रसरण उस्मा वहन नी प्रक्रिया द्वारा प्रवाही तथा वायोनु उस्मा नुप्रसरण उस्मा नयन नी प्रक्रिया द्वारा थाई जर उस्मिय विक्रन नी घटनामा माध्यमनी हाचरी जरूरी नथी जे द्रव्यो उस्मानु सहलाई थी वहन करे त्याने उस्माना सु वाहको कहे छे जे द्रव्यों उस्माने सहलाई थी पसार थवा देता नसी त्याने उस्माना अ वाहको कहे छे 11 रंगना पदार्थो आच्छा रंगना पदार्थो करता उस्मानु सोसर वदू करे छे आथी उन्नाडानी रूतुमा आपड़े हडवा रंगना वस्त्रो आराम दायक लागे छे उन्ना कपड़ा सियाडानी रूतुमा आपड़ा सरीनु तापमान जाणवीने हुँ भापे छे आम थवानु कारण उन उस्मानों मंद वाहक छे वड़ी तेना रेशाओमा रहेली हवा आपण उस्मानी मंद वाहक होई छे विद्याधी मित्रो अहीं आपड़ो आपार समाप थाई छे हवे आगर्णो पार आपड़े नवा वीडियो मा जोईसू धन्यवाद